हेलो फ्रेंड स्मार्ट नेटिंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक भी करें तो कई ब्यूर्ज की फ्रमाश थी कि मैं आज मैं आपको बटन पट्टी के साथ कॉलर बना के दिखाऊंगी यह यह मेरा अगला हिस्सा है कोटी का यहां से हमने 4,3,2,1 की कटाई करनी है राउंड शेप की तरह है और बटन पट्टी के सभी कुंडे यह सभी फंदे जो हैं हमारे पास 10 फंदे मैं रखे हैं वह हमने बंद करके बाकी का कॉलर बनाना है देखें यह मैंने यहां से बटन प फंदे उठाए हैं मैंने यह मेरा अगला पॉर्शन है कार्डिगन का यहां से मैंने 40 फंदे उठाए हैं और 40 मैं इधर से उठाऊंगी यह देखें और 30 मेरे कोटी के बैक साइड के हैं तो जब हम कॉलर के फंदे उठाते हैं यह देखिए सीधी तरफ से हमें ऐसे रखना है सीधी तरफ हमने ऐसे रखना है अंदर की तरफ से हमने फंदे उठाने है क्योंकि कॉलर हमारा ऐसे मुड़ेगा तो जो हमारी यह यह लाइन वनेगी वो अंदर की तरफ नहीं आनी चा हमने फंदे उठाने हैं कॉलर के लिए ऐसे यह जो लाइन है हमारी फंदों की वो अंदर की बाहर की तरफ आए क्योंकि हमारा कोलर मुड़ के पीछ बाहर की तरफ जाता है इसलिए हमने फंदे अंदर से उठाने है ये देखिए ये बैक जो रोंग साइड है हमारी इदर से फंदे उठाने है इदर की तरफ जहां से भी हमने 40 फंदे उठाने है बीस पेर हमें एक साइड के चाहिए बीस पेर हमें दूसरी साइड के और पंदरा फेर मैंने बैक साइड से लिए है यह दिखे ऐसे करके हमने यहां से फंदे उठा लेने हैं मैं आपको फंदे उठा के फिर से दिखाऊंगी देखिए फ्रेंड्स जहां हमने फंदे सारे उठा लिए हैं 40 फंदे इदर से 40 इदर से और बैक साइड से हमारे 30 फंदे हैं खोल मिलाके हमारे पास 110 फंदे हैं अभी ने क्या करना है एक सीधा और एक उल्टा ऐसे ही बनाते हुए जाना है और हर तीसरी सलाई में यहां से एक फंदा ऐसे बना के दूसरे फंदे में एक फंदा हमें का ऑंड़ाना है, इसे ही करके हमें भी 6 इंच का कॉलर बनाना है मैं सारह आपको बनाके फिर से दिखाओंगी ठीक ऐसे एक सीधा एक ओल्टा एक सीधा एक ओल्टा आप जैसा भी बौड मानना चाहते हैं वैसा आप बना लीजिए और कॉलर की चड़ाई जितनी भी चाहते हैं उतनी बना लीजिए मैं 6 इंच बढाऊंगी 6 इंच जा 5 इंच बनाऊंगी मैं तो मैं बना के आपको दिखाऊंगी देखिए फ्रेंड्स हम सलाई के एंड में हैं देखिए जहां से हमें फंदा बढ़ाना है ऐसे एक उल्टा बनाया और यह हमारा सीधा फंदा है अभी हमें क्या करना है यहां से ऐसे एक फंदा उठाना है इसको हमने सीधा बना लेना है और इसको भी हमने सीधा बना लेना है अभी दूसरी साइड से यह हमने ऐसे ही ले लिया और यह हमारा उल्टा गया और फिर हमारा यह सीधा इसे पड़ेगी हर तीसरी स लाइ में हम ने यह यहां पर फंदा बढ़ाना है एक फंदा हमने यहां बढ़ाया और एक फंदा हमने इस साइड में यहां पे जाके बढ़ाना है ऐसे ही करके हमने हर तीसरी सलाई में एक फंदा इधर से और एक फंदा हमने इस साइड से बढ़ाना है हमारी कालर की शेप बहुत अच्छी बनेंगी चलिए ज seri sli बना के आपको दूसरी साइड से भी फंदा बढ़ा के दिखाऊंगी देखिए friend यह हमारा ओल्टा यह सीधा यह हमारी दूसरी साइड है यहां से मैंने फंदा जब बढ़ाया था तब आपको दिखा दिया अभी सारी सराई कम्प्लीट करके यहां से हमें यह हमने ओल्टा लिया और यहां से हमने एक फंदा फिर से बढ़ाना है यह देखिए यह फंदा हमने उठा लिया यहां से इसको हम सीधा बनाएंगे और यह वाला भी हमारा सीधा बनेगा ऐसे स्मूध लिए यहां से किनारी ब से सीधी ही जाएगी इसमें ना हमने गटाना है और ना हमने बढ़ाना है ऐसे ही करके आपने ये 6 इंच तक ये बॉडर बना लेना है और इसी तरह से हमारा कोलर बन जाएगा हर तीसरी सलाई में हमने एक फंदा इदर से एक दूसरी साइड से दो फंदे हर तीसरी सलाई में ब प Big Grass जय हमारा पांच इंच बन के अभी तैयार है color यह देखे ऑंच इंच बन चुका है अब हुए इसे बंद करना है Скरें मैं इसे सूई के साथ बंद करने का तरीक देखिए फ्रेंट्स इस सुई के साथ कैसे बंद करना है बोड़र यह मैंने वीडियो अपने चैनल में डाली हुई आप उसी में से देख लीजिए तो चलिए मैं आपको सुई से बंद करके इसको दिखाती हूँ और आप उसमें देख भी लीजिए देखिए फ्रेंट्स अगर आप सुई के साथ बंद नहीं करना चाहते हैं तो आप सलाईयों के साथ से ही इसको बंद कर लीजिए मैं सुई के साथ बंद कर रही हूँ यह पहला फंद हमने ऐसे लिया और यह दूसरा मैंने सुई के साथ बंद करने का तरिक्का अपने यूटूब वीडियो में डाला हुए आप वहीं से देख लीजिए तो मैं आपको सारा बंद करके दिखाती हूँ फिर से देखिए फ्रेंड जे हमारा कॉलर बन के अब तैयार है ऐसे ही हमारा यह कॉलर बनेगा थैंक यू प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल